नमस्कार, आप देख रहे हैं सिटी पोस्ट। मैं हूं अभिषेक मिश्रा। सीएम नीतीश कुमार के बारे में ये कहा जाता है कि कई बार वे कुछ ऐसे फैसले लेते हैं जिनकी जानकारी या फिर जिनकी भनक उनके करीबियों को भी नहीं होती। और कल बिहार विधानमंडल के बजट सत्र के दौरान कुछ ऐसा ही हुआ जिससे उनकी सहयोगी बीजेपी शौक में है, बीजेपी को झटका लगा है। और एक बार फिर यह कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार ने बीजेपी को झटका दे दिया है। एक बार फिर नीतीश कुमार का वो अंदाज देखने को मिला है कि फैसला लिया और किसी को भनक भी नहीं होने दी। कल एन आर सी और एन पी आर को लेकर बिहार विधानसभा में विपक्ष ने कार्य स्थगन प्रस्ताव लाया था, उसको मन, उसको मंजूरी मिली और सर्वसम्मति से बिहार विधानसभा से ये प्रस्ताव पारित हो गया कि एन आर सी पुराने एन आर सी लागू नहीं होगा बिहार में और एन पी आर पुराने फॉर्मेट में लागू होगा। इस फैसले का, इस प्रस्ताव का बीजेपी के अंदर खाने कितना गहरा असर है, उसका अंदाजा आप इस बात से लगा सकते हैं कि बीजेपी के जो कह सकते हैं बयानवीर नेता हैं या फिर बिहार में बीजेपी के वो नेता हैं जिनसे बिहार की राजनीति गरमाती रही है, एन डी ए के अंदर खाने गर्माहट पड़ती रही है और काफ़ी तवज्जो दी जाती है बीजेपी के शीर्ष नेतृत्व की तरफ से इन नेताओं को, वो भी कह रहे हैं कि इस फैसले से हम शॉक्ड हैं और ये फैसला हमारे लिए बिल्कुल अचंभित कर देने वाला है। हमें जानकारी नहीं है कि नीतीश कुमार के इस फैसले के साथ हमारा शीर्ष नेतृत्व खड़ा है या नहीं खड़ा है। आपको हम बीजेपी एम एल सी सच्चिदानंद राय का एक छोटा सा ऑडियो क्लिप सुनवाते हैं, जिससे आपके लिए ये समझना आसान होगा कि बीजेपी को कितना बड़ा झटका दिया है सीएम नीतीश कुमार ने और सीएम नीतीश कुमार के इस फैसले से बीजेपी के अंदर खाने कितना बड़ा भूचाल है। तो सुनिए सच्चिदानंद राय ने क्या कहा है, उससे आपके लिए सब कुछ समझना आसान हो जाएगा। उसके बाद हम आगे की बातचीत करते हैं।
हम देखिए, इसका असली जो जहां तक कमेंट है, ये कमेंट तो हमारा शीर्ष नेतृत्व ही दे पाएगा, लेकिन जहां तक हम लोगों ने अभी तक समझा है, जो विभिन्न फोरम पे जो हमारे गृह मंत्री और पहले राष्ट्रीय अध्यक्ष भी थे, उन्होंने ही एन आर सी पर अपनी बातें रखी हैं खुल के।
जी। जी।
आ, बाकी तो ठीक है, अब एन आर सी का भी कोई अभी विधेयक तो तैयार हो नहीं रहा है, इसके प्रावधानों के बारे में चर्चा नहीं हुई है, कभी भी ना हो सकती है।
जी। जी।
लेकिन एन आर सी भारतीय जनता पार्टी के संकल्प में है, इस बात को कई जगह हमारे गृह मंत्री जी ने दोहराया है, राष्ट्रीय अध्यक्ष रहते हुए भी या उसके बाद भी।
जी। जी। जी।
तो इससे तो हमें तो यही पता है कि जहां तक पार्टी के शीर्ष नेतृत्व का मंतव्य है, वो एन आर सी लागू करने के पक्ष में है।
जी। जी।
हाँ, समय कब कब लागू करेंगे इसके बारे में अभी कोई निर्धारण नहीं हुआ है।
जी।
लेकिन ये अचानक आज असेंबली के अंदर, विधानसभा के अंदर ये बात उठा और जिस तरह से आ, बिहार एन डी ए के नेता और मुख्यमंत्री जी ने शायद सहमति दे दी थी, इसीलिए कार्यस्थगन प्रस्ताव स्वीकार भी किया गया।
जी।
फिर उस पर जिस तरह के प्रस्ताव पारित हुए, यह एक साधारण भाजपा कार्यकर्ता को अचंभित करता है और हम लोग तो बिल्कुल समझ ही नहीं पाए कि हो क्या रहा है।
जी। जी।
जब तक समझते तब तक ये आ भी गया, पास होके चला भी गया। तो इसके बारे में क्या कहा जाए, मतलब कि मुझे नहीं लगता है कि शीर्ष नेतृत्व ने इस पर कोई सहमति दी है और या या सहमत है।
अच्छा।
अब अगर अचानक अगर कल इधर पिछले तीन चार पाँच दिनों के अंदर में अगर नेतृत्व ने अगर निर्णय बदल दिया होगा तो उस हम लोग कार्यकर्ता के रूप में हम उससे अवगत नहीं हैं।
जी।
और लेकिन ये जरूर है कि शॉक्ड हैं।
ओके।
हम हम बताएं ना कि कुछ मंत्री शुरू में उठे और इसके बाद जब हमारे चुने हुए जो नेता हैं हमारे उप मुख्यमंत्री, जब उन्होंने समर्थन में कह दिया तो इसके बाद तो हम तो अचंभित ही रह सकते थे और क्या कर सकते थे।
जी। जी। जी।
अब एक एक एक, एक अनुशासित कार्यकर्ता होने के नाते आ, हम हमें तो अपने नेतृत्व का फैसला तो स्वीकार करना ही पड़ेगा।
जी।
लेकिन आ, मैं नहीं समझता कि राष्ट्रीय नेतृत्व की इस पर सहमति बनी है या अगर बनी भी होगी तो हम लोगों को नहीं पता है, हम लोग अचंभित हैं।
जी। Thank.
तो एन आर सी और एन पी आर को लेकर तीन दिन चार दिन पहले सी एम नीतीश कुमार ने कहा था कि एन पी आर पुराने फॉर्मेट में ही लागू होगा, एन आर सी बिहार में लागू नहीं होगा। चुनावी साल में जब नीतीश कुमार ने दूसरी बार यह दोहराया कि बिहार में एन आर सी लागू नहीं होगा, तभी ये संकेत मिले थे, तभी ये कयास लगने लगे थे कि बिहार की राजनीति में आगे जो होने वाला है वो बेहद दिलचस्प होने वाला है और हुआ भी है। एन आर सी एन पी आर को लेकर कल से बिहार की राजनीति पूरी तरह बदल गई है। विपक्ष सी एम नीतीश कुमार के साथ खड़ा नजर आ रहा है, कई मायनों में सी एम नीतीश कुमार को thank you कह रहा है और बी जे पी के नेताओं को, बी जे पी को न तो ये फैसला निगलते बन रहा है न उगलते बन रहा है। तो बी जे पी के अंदर खाने बड़ा भूचाल है। एन आर सी और एन पी आर को लेकर सी एम नीतीश कुमार ने जो फैसला लिया है, जो स्टैंड लिया है, और संकेत साफ है कि बिहार की राजनीति में आगे भी जो कुछ भी होने वाला है वो बेहद दिलचस्प होने वाला है। इस खबर में इतना ही। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगे इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर दबा दें ताकि हमारी खबरें सबसे पहले आप तक पहुंचे। प्यार, समर्थन और सहयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।